नमस्कार नीलू जी, आपको, आपके दर्शकों को। पहली बात तो यूपीए का विसर्जन नहीं, एक नया सूरज उग रहा है और bjp का सूर्यास्त हो रहा है। अब अच्छे दिन आने वाले हैं। आप जो कह रहे थे उसको रिस्पॉन्ड करते हुए, विपक्षी दलों ने देश हित में बहुत ही राजनीतिक मैच्योरिटी दिखाई है। एकजुट होकर थोड़ा त्याग कर कर खुद को और देश को सक्षम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए सबको उनको बधाई देनी चाहिए। पहली बार 3 चुनावी साइकिल में मैं ये देख रहा हूँ कि इतनी बारीकी से तैयारियां चुनाव के इतने पहले हो रही है। इससे ये साफ है कि सारी विपक्षी दलों ने दृढ़ निर्णय कर लिया है कि ये 2024 में डू और डाई का सिचुएशन है। ये लोकतांत्रिक शक्ति है जो पॉलिटिकल स्पेस के बाहर है, उनके लिए एक बहुत ही अच्छा संकेत है। इससे ये संदेश गया है कि हम सब एकजुट हो गए हैं, आप अपना वोट मत बांटिए। ये संदेश और ये जो फॉर्मुलेशन है ये बहुत ही गंभीरता से देना चाहिए हम लोग सबको। दूसरी बात यह है कि जो विपक्षी ढांचा बन रहा है वो एक प्रगतिशील और दूरदर्शी एजेंडा पे बन रहा है। कोशिश यही है कि एक विकल्पी विजन बने जो भारत को प्रेरित कर सके, भारतवासियों को प्रेरित कर सके। अब आप इसको कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कहे या एक मौलिक एजेंडा कहे, ये नजरिया की बात है। तीसरी बात, ये गठबंधन सिर्फ एक चुनावी गठबंधन, ये गठबंधन सिर्फ एक चुनावी गठबंधन नहीं है, ये एक वैचारिक गठबंधन है जो लोगों के मुद्दों को देश भर में जॉइंट प्रोग्राम्स करने वाले हैं। जाति जनगणना, जो कास्ट सेंसस है, फेडरलिज्म के मुद्दे पे, स्वास्थ्य के और शिक्षा के मुद्दे पर, महंगाई के मुद्दों पर, किसानों के मुद्दों पर, दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक, ओबीसी के मुद्दों पर एक आवाज में सार्थक योजनाएं होंगी। चौथी बात, आज तक हमें बताया जा रहा था कि प्रधानमंत्री मोदी अकेले ही सब पर भारी है, लेकिन आज 38, 39, मुझे नहीं पता कितने हैं दलों को bjp ने एक SOS message भेजा है, सेव our souls, कि आइए हमें बचाइए, क्या पता कल हो ना हो। ये भाजपा की हताशा तो है ही है और ये दर्शाता है कि ये उनकी मजबूरी भी है। जाहिर सी बात है, अगर पिछले 9 सालों में इन्होंने कुछ देश हित में, लोक हित में किया होता तो आज ये नौबत नहीं आती। लेकिन ये कहते हुए मुझे ये 48, 39 दलों के ऊपर बहुत ही दया आ रही है, क्योंकि कल 100% bjp इन सबको निगल जाएगी। ये जो 48, 29 दल है, ये 2024 तक रहेंगे कि नहीं bjp के साथ, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है आज का।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।